Vedic math पहला चैप्टर चल रहा है। पहला चैप्टर का ये आखिरी वीडियो, छठा वीडियो। एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए छह वीडियो का इस्तेमाल करना पड़ा, छह क्लास लेना पड़ा। जो छह क्लास देख लिए होंगे, जो सभी क्लास को देख लिए होंगे, उसके लिए बहुत सारा मैथ का जो कैलकुलेशन है, गुना है, स्क्वायर है, वो बहुत ही आसान चुटकियों का खेल हो गया होगा। तो जो ना देखे हो, अभी भी मौका है, फ्री में Vedic maths कोई नहीं पढ़ाता है, आप यूट्यूब में छान मार के देख लो। पहला पर्सन है जो कि फ्री में यूट्यूब और फेसबुक दोनों जगह आपको Vedic maths पढ़ा रहे हैं। तो अभी भी वक्त है, प्लेलिस्ट में जाओ, Vedic maths जो बना हुआ है प्लेलिस्ट उसको सेव कर लो, रेगुलर क्लास स्टार्ट करना शुरू कर दो, क्योंकि ये पहला चैप्टर था जिसमें कुछ बेसिक बेसिक चीज़ों को, छोटे छोटे चीज़ों को बताएं। अब नेक्स्ट में हाई लेवल के चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे और बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन को बहुत कम समय में कैसे करना है वो सारे चीज़ सिखाएंगे। तो ये पहला जो चैप्टर था उसका आखिरी वीडियो है। आखिरी वीडियो में एक नियम पढ़ेंगे और यहाँ पे देखो ट्रिक बोलते हैं, लेकिन ये ट्रिक नहीं है, ये Vedic maths का नियम है। ट्रिक नहीं कह सकते। ट्रिक वैसे चीज़ों को कहते हैं जो किसी किसी कहीं कहीं यूज होता है, लेकिन हम जो यहाँ पे Vedic maths पढ़ा रहे हैं वो हर जगह यूज होगा, हर क्वेश्चन में यूज होगा, ठीक है। तो वो ट्रिक नहीं है, ये एक मेथड है, एक तरीका है, मैथ का एक तरीका है जो कि स्कूल में पढ़ाया नहीं जाता है। स्कूल में सिंपल साधारण तरीका पढ़ाया जाता है, जैसे कोई चीज़ को गुना करना हो तो यही पढ़े होंगे गुना करने का, या गुना लगा हुआ इसका पहाड़ा पढ़ो, पूरा यहाँ लिखो, फिर यहाँ कटकुट लगा, फिर लिखो, फिर कटकुट करो, फिर ऐसे करो, फिर जोड़ो। ये साधारण नियम स्कूल में पढ़ाया जाता है। लेकिन Vedic maths का नियम कुछ और है। Vedic maths कहता है कि इतना नहीं करो, एक लाइन में आंसर लाओ। तो वही चीज सिखा रहे हैं। तो जिसको भी मैथ को मजबूत करना है तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और जो छूट गया है पिछला वीडियो उसको भी जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का जो वीडियो है इसमें आपको बताएंगे, एक नियम बताएंगे। उस नियम का नाम है नौ में से सब और दस में से अंतिम। नियम का क्या नाम है? नौ में से सब, दस में से अंतिम। नौ में से सब और दस में से अंतिम नियम का प्रयोग करके घटाना। माने कोई चीज को घटाना है, किसको घटाना है? तो दस के घात वाले संख्या, दस के घात वाले संख्याओं को घटाना है। दस के घात वाले कोई संख्या हो उसको घटाना है किसी भी संख्या से, तो उसमें जो नियम लगाएंगे उस नियम को कहते हैं नौ में से सब और दस में से अंतिम। नहीं समझ में आ रहा होगा कहना क्या चाह रहे हैं, तो कहना ये चाह रहे हैं कि दस का घात मतलब समझ में आता होगा, घात मतलब ऐसा पावर होता है, दस का घात, दस का जैसे दो घात रहे, एक घात रहे तो दस का दस, दो घात रहे तो दस दस सौ, दस का तीन घात रहे तो एक हजार होता है। यानी ऐसे संख्याओं को, ऐसे संख्या कहने का मतलब क्या, एक के साथ जीरो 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 रहे ऐसे संख्या, एक के साथ चाहे दो गो जीरो रहे, एक के साथ चाहे तीन गो जीरो रहे या चार गो जीरो रहे, ऐसे संख्याओं को घटाना है किसी भी संख्या से, यानी इससे छोटा कोई संख्या होगा, जैसे पाँच चार सात दो, ये इससे घटाना है, या इससे घटाना है, या इससे घटाना है, या किसी भी संख्या से घटाना हो, तो इसमें क्या करेंगे, कौन सा नियम बोले हैं, नौ में से सब, दस में से अंतिम। अंतिम माने समझ में आता है लास्ट, नौ में से सब माने सबको नौ से घटा दो, अंतिम को दस से घटा दो, काम खत्म। ठीक है, यहाँ ऐसे ऐसे करके पैंचा उधरा नहीं देते रहना है। ठीक है, स्कूल में ऐसे नहीं समझाया जाता है, यहाँ जाओ, यहाँ नहीं मिला तो यहाँ जाओ, यहाँ ना आओ, यहाँ जाओ, तब ये इसको दिया दस हुआ, ये इसको दिया दस हुआ, ये इसको दिया दस हुआ, ये इसको इधर बच गया नौ नौ नौ, तब घटा। उतना नहीं करना है। क्या याद रखना है, नौ में से सब, दस में से अंतिम, यानी अंतिम जो है लास्ट वाला उसको दस से घटा दो, दस से दो घटाओ आठ, फिर सबको नौ से, नौ में से सब, अंतिम में दस में से अंतिम, तो दस में से अंतिम को घटा दिए, और नौ में से सब यानी नौ से सबको घटा दो, नौ में सात घटाओ दो, नौ में पाँच चार घटाओ पाँच, नौ में पाँच घटाओ चार, हो गया आंसर। नौ में से सब, दस में से अंतिम, तो दस में से अंतिम घटाओ एक बचेगा, और नौ में सब बाकिया को नौ से, नौ में सात नौ, सात दो नौ, दस में से अंतिम, तो दस में अंतिम को घटाओ एक बचेगा, सब बाकी को नौ से, तो नौ सात घटेगा दो बचेगा, यहाँ नौ में नौ जीरो घटेगा, मतलब इक्कीस इसका आंसर होगा। नौ में से सब, दस में से अंतिम, तो अंतिम में दस घटा दे, दस से घटा दे अंतिम को दो बचेगा, बाकी को नौ से घटा दे, पाँच चार नौ, सात दो नौ, नौ में नौ कुछ होना है। क्लियर है? तो ये एक मेथड था, नौ में से सब और दस में से अंतिम। तो ये समझ में आ रहा होगा, छोटा ही वीडियो बनाएंगे क्योंकि ये बस इतना ही सा है और कुछ नहीं है। ठीक है, और एक आध एग्जाम्पल दे सकते हैं, ऐसे जीरो भरल है, है ना, कुछ भी रहे यहाँ, ऐसा क्या करना, नौ में से सब, अंतिम में से दस, तो देखो अंतिम को दस से, तो दस में, अच्छा यहाँ दस में जीरो है तो जीरो में जीरो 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 होगा, है ना, इसको जीरो समझना है ना, लास्ट में जीरो रहे तो जीरो जीरो होगा, है ना। फिर यहाँ दस, यहाँ से शुरू करेंगे दस में से, ठीक है, तो दस में से पाँच घटावेंगे, जहाँ कोई संख्या है वहाँ से उसको अंतिम मान लेंगे, जीरो को जीरो उतार देंगे, ठीक है, तो दस में से पाँच, पाँच हो गया, बाकी को नौ से, तो सात दो नौ, नौ में नौ जीरो, नौ में दो तो सात, दस में अंतिम, दस को अंतिम से और बाकिया को नौ से, अंतिम में जीरो रहे तो याद रखना जीरो को उतार लेना है, उसके बाद उसके बाद दस से, दस से पाँच घटाएंगे, पाँच पाँच बचेगा, फिर नौ बाकी सबको नौ में सात घटाएंगे दो, नौ में नौ घटाएंगे जीरो, नौ में दो घटाएंगे सात। क्या नियम क्या है, नौ में से सब, दस में से अंतिम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सिंपल सा चीज है। तो नेक्स्ट वीडियो में आवेंगे तो क्या क्या अभी तक पढ़े, छह गो वीडियो में क्या क्या पढ़े वो सब का अभ्यास क्वेश्चन देंगे। तो नेक्स्ट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उसमें क्या क्या पढ़े सबका नियम के साथ साथ क्वेश्चन देंगे अभ्यास करने के लिए। वो अगर आपको सही मानों में मैथ को सीखना है तो वो सारा क्वेश्चन को अभ्यास करिएगा, प्रयास करिएगा। कौन सा मेथड से, Vedic maths नियम से।
साधारण वाला से नहीं, है ना, साधारण वाला तो लगभग आता ही होगा, लेकिन Vedic maths के तरीके जैसा हम बताएं वैसा प्रयास करना है, वैसा अभ्यास करना है। तो उसके लिए क्वेश्चन तैयार कर दिए हैं, बस नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करिए। नेक्स्ट वीडियो में जो अभी तक छः वीडियो छः क्लास लिए, छः का निचोड़ रहेगा, छः में क्या क्या सीखे उस पर आपको सभी से पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन देंगे, जिसको आपको प्रैक्टिस करना है ताकि आपका मैथ सच में मजबूत हो। खाली देखने से नहीं होगा, अपने से प्रैक्टिस करना होगा तब होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद, शुक्रिया।